नमस्कार आप देख रहे हैं आज की ख़बर में हूँ आपके स्थाच शुवानी पांडे टीवी पत्रिकार अरनव गुस्वामी और उनकी पत्नी पर 22 अप्रेल की रात दो बजे कुछ अग्यात व्यक्तियों ने हमला कर दिया यह हमला उस समय हुआ जब दोनु स्टूडियों से घर जा रहे थे इस हमले में पुलिस में शिकायत दर्स कर दी गई है सूचन और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावडेकर ने टीवी पत्रिकार अरनव गुस्वामी पर हुए जानलेवा हमले की निंदा की और कहा कि हम किसी भी पत्रिकार पर हुए हमले की निंदा करते हैं यह लोकता अंत्र के खिलाफ है और यह वास्तव में विडंबना है अब दोनु से जानलेवा हमले की निंदा करते हैं ख़ोगatta यह दानलेवा हमले कौमार्द फ रहले की निंदा सौ इटिकार पत्राव कैstat टीवारमध के वी पत्रिकार अंत्र रहे ज सॅनों आपके प्योंगे लेश का रहीं करते हैं हम थोनि मेरे कि टीव agility चायर की एत्व फट्रॉल रह में भी जानलेवा हमствен। when their bike stopped, I thought that perhaps there was a problem with their bike so I try to turn a little bit towards my left at that point of time one of the two people started pointing specifically at me and he turned his bike back and he came right next to my car and then they started hitting my car with something and trying to break the window pane of बार वांट रिथनोबोन इवारी पीद पार पीन साफ घर कीज़गग़ मेंट oluyor ब tomato पीद़ैने हैं की तर इताला मेंधोन। हमिचिन से के syntíasquent क году साथावरी पन כई आप्छ मेंट अए 00. एल्डिक्मिन्ट वीचे का में अचाउ ये ट amended अивает साथारी आप eldest. Then they started taking out bottles and they were furiously throwing liquids at my car. They made another attempt to break the window panes of the car. This continued. At that point of time, I pressed my foot on the accelerator. I turned a little bit to the left. The car swerved. There was a screeching sound and I moved away. हाला कि इस हमले में दोनों को किसी भी प्रकार की चोट नहीं आई है. अर्नव गुसामी और उनकी पत्नी पर हमले के सलसले में दो लोगों को गिरफतार किया जा चुका है. इस मामले में एनम जोशी मार्क पुलिस स्टेशन पर IPC की धारा 341 और 504 के तहटे 5 यार्ड दर्स की गई है. इसे के साथ आप देखते रहें आज की खबर. नमस्कार.